नमस्कार, स्वागत है आप सभी का Education Key86 में। चैनल पे नए हैं तो लेटेस्ट जॉब अपडेट पाने के लिए चैनल को अभी सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक करके शेयर जरूर कर दीजिएगा। बिहार में फायरमैन कांस्टेबल का तेईस सौ अस्सी पदों के लिए वैकेंसी निकाला जाता है। इस वैकेंसी का एग्जाम हुआ, जी हाँ, पीटी एग्जाम लिया गया, लेकिन रिजल्ट में विलंबता हो रही थी। उसके पीछे कारण पता चला कि एक सौ चौरानवे लोगों का यहाँ पे जो ओ एम आर सीट है वही गायब है। अब इसमें गलती किसकी है, भुगतना तो छात्रों को है। जी हाँ, यहाँ पे गलती अगर आयोग की होती है तो आयोग अपनी गलती मानेगा नहीं, लेकिन भुगतना किसको है तो उन छात्रों को है। एक सौ चौरानवे लोगों को फिर से एग्जाम देना है और अब रिजल्ट आने में सच में विलंबता होगी, काफी देर हो सकता है, क्योंकि अभी इसका एग्जाम कब कंडक्ट किया जाएगा उसका डेट दे दिया गया है। तो Bihar fireman constable re exam को लेकर यहाँ पे अपडेट दिया गया है। चलिए सीधे लिए चलते हैं इसकी ऑफिशियल वेबसाइट पे, जहां पे फायरमैन एग्जाम को लेकर छह अगस्त दो हज़ार बाईस को एक ऑफिशियल नोटिफिकेशन जारी किया गया है। ये नोटिफिकेशन है Regarding the supplementary exam. जी हाँ, सप्लीमेंट्री एग्जाम इसलिए कहा जा रहा है चूंकि एक सौ चौरानवे लोग एग्जाम दिए थे बट उनका जो है ओ एम आर सीट नहीं मिल रहा है, तो इसलिए इन लोगों को फिर से एग्जाम के लिए बुलाया जा रहा है। लिस्ट जारी किया गया है इन लोगों का, ये ध्यान से देख लीजिएगा। चलिए, मैंने इसके एडवर्टीजमेंट को यहाँ डाउनलोड कर लिया है और इसके बारे में मैंने वाई टी एजुकेशन में भी बताया था क्यूज के दौरान, जो कि आठ बजे क्यूज आपको डेली हो रहा है। बी पी एस सी और बिहार एस एस सी के लिए छात्र जो भी है वहां पे जाके क्यूज अटेंड करेंगे रोज आठ बजे शाम को। तो केंद्रीय चयन परिषद की तरफ से ऑफिशियल नोटिफिकेशन जारी किया गया है विज्ञापन संख्या एक दो हजार इक्कीस को लेकर, जो कि बिहार में तेईस सौ अस्सी पदों की ये वैकेंसी निकाली गई थी अग्नि सिपाही भर्ती को लेकर, जहां पे दोस्तों एक सौ चौरानवे अभ्यर्थियों का जो है लिखित परीक्षा का ओ एम आर सीट ही नहीं मिल रहा है। तो इनके लिए ई प्रवेश पत्र भी जारी किया जाएगा, इनको फिर से एग्जाम में बुलाया जाएगा। सीधी नियुक्ति हेतु लिखित परीक्षा आपका सत्ताईस मार्च को हुआ था, रविवार को दो पालियों में लिया गया था। और इस परीक्षा के संबंध में जो दोस्तों आपको यहाँ पे एक सौ चौरानवे लोग ऐसे थे जिनका ओ एम आर अपर्याप्त पाया गया है, यानी कि उनका ओ एम आर सीट ही नहीं मिल रहा है। तो इन एक सौ चौरानवे लोगों को क्या किया गया है, फिर से बुलाया गया है कि आप आइए और आपको एग्जाम देना है। तो ये सप्लीमेंट्री एग्जाम है उन छात्रों के लिए जो कि बिहार में कांस्टेबल फायरमैन की रिक्रूटमेंट के लिए आवेदन किए थे। अब जो ये एग्जाम है, एग्जाम डेट भी यहाँ पे मेंशन कर दिया गया है, अट्ठाईस अगस्त को आपका ये एग्जाम होना है। और ये जो है दोस्तों सुबह दस बजे से दोपहर बारह बजे तक के यहाँ पे इस सेशन में आपका ये एग्जाम लिया जाएगा। नौ बजे आपको रिपोर्ट करना है, ध्यान रखिएगा। ये आपका सेंटर होगा, लेकिन आपके लिए एक नया एडमिट कार्ड भी जारी किया जाएगा। जी हाँ, ई प्रवेश पत्र जो है आपको जारी किया जाएगा, ये ध्यान रखेंगे। कब जारी किया जाएगा तो चौदह अगस्त को इसके वेबसाइट पे ही जारी कर दिया जाएगा सी एस बी सी के।
अभ्यर्थी अपना ई प्रवेश पत्र डाउनलोड करके प्रिंट आउट करा लेंगे और स्पष्ट किया जाता है कि डाक के द्वारा यह प्रवेश पत्र नहीं भेजा जाएगा। अपने नए परीक्षा केंद्र पर जो है परीक्षा में सम्मिलित होंगे और ई प्रवेश पत्र के साथ अपना एक वैध फोटो पहचान पत्र भी जरूर लेके जाएंगे, जैसे कि मतदाता पहचान पत्र हो गया, पासपोर्ट हो गया, ड्राइविंग लाइसेंस, पैन कार्ड वगैरह अपना लेकर जाएंगे कोई भी एक। और ई प्रवेश पत्र पर फोटो स्पष्ट नहीं होने के चलते उपलब्ध नहीं है तो ऐसी स्थिति में अभ्यर्थी जो है यहाँ पे परीक्षा स्थल पर अपने साथ जो है आवेदन पत्र के समरूप दो फोटोग्राफ लेते आएंगे। अगर एडमिट कार्ड पे आपका फोटो स्पष्ट नहीं आया है तो, है ना, ध्यान रखिएगा। और आपको बता दें कि जो अभ्यर्थी किसी कारणवश अपना ई प्रवेश पत्र डाउनलोड नहीं कर सक रहे हैं वो छब्बीस अगस्त को, जी हाँ, दस बजे तक से लेकर शाम के पाँच बजे तक आप सी एस बी सी के वेबसाइट जाएंगे, जी हाँ, ऑफिस जाएंगे, बैंक हार्डिंग रोड जो कि पटना में है इसका ऑफिस, और वो अपने खर्च पे ही जाना होगा, क्योंकि आपको भुगतना आप ही को है। भले ही इसमें आयोग की गलती है, आप लोग का एक सौ चौरानवे सीट यहाँ पे गायब हुआ है, ये ई डुप्लीकेट आपको एडमिट कार्ड यहाँ पे बन जाएगा अगर आपका एडमिट कार्ड डाउनलोड नहीं हो रहा है तो। तो ये जो है सत्ताईस मार्च को परीक्षा हुई थी, जहाँ पे एम जे के कॉलेज बेतिया में एक सौ चौरानवे लोगों का ये जो है ओ एम आर गायब है। इसके लिए अट्ठाईस अगस्त को आपको परीक्षा आयोजित करी कराई जा रही है और अनुक्रमांक आपको नीचे दिए गए हैं, किन किन छात्रों का यहाँ पे जो है कि एग्जाम होना है, अपना रोल नंबर मिला लीजिएगा। तो आप लोगों ने अगर फॉर्म भरा होगा तो एप्लीकेशन फॉर्म होगा आपके पास, तो वहां से ध्यान रखिएगा। ये जो है आपका लिस्ट जारी कर दिया गया है, नीचे आएंगे और ये टोटल एक सौ चौरानवे लोग हैं, नाम, उनका रोल नंबर और उनका फादर नेम दिया गया, तो मिला लीजिएगा यहाँ से। और साथ में अपने एप्लीकेशन से जो है ना रजिस्ट्रेशन नंबर भी जरूर मिला लीजिएगा कि वो आप ही हैं जिनका कि यहाँ पे एग्जाम कैंसिल हुआ है। बेतिया कॉलेज, बेतिया में जो आपका सेंटर था एम के कॉलेज में, उन छात्रों के लिए ये अपडेट है। तो ये वो लिस्ट है जो कि यहाँ पे जारी किया गया है, एक सौ उन्नीस सॉरी एक सौ चौरानवे लोगों का लिस्ट है यहाँ पे, ठीक है। तो ये एक छोटा सा अपडेट था दोस्तों जो कि हमने आप तक पहुंचानी थी। वैसे तो गलती इसमें जो है देखा जाए तो आयोग या फिर इस कॉलेज के सेंटर्स के जो कि अधीक्षक थे, यहाँ पे जो परीक्षा ले रहे थे टीचर शिक्षक, उनकी गलती हो सकती है कि आखिर ये एक सौ चौरानवे लोगों का जो है वो कहाँ गया मार्क्स ओ एम आर, और वो कहाँ गिर गया, ले जाने में कहीं से गिर गया। तो ये गलती यहाँ पे या तो आयोग की है, ले जाने में अगर गिरा होगा तो, या एम जे के कॉलेज बेतिया के एक सौ चौरानवे लोगों का जिनका यहाँ एग्जाम है उनका फिर से एग्जाम जो लिया जा रहा है, इसमें गलती तो किसी की भी हो, भुगतना इन छात्रों को ही आप फिर से एग्जाम देना है, जाना होगा इस सेंटर पे जो कि पटना में आपका सेंटर दिया गया है, और ये जो सेंटर है यहाँ से जाके आप अपना एग्जाम दे सकेंगे। ठीक है दोस्तों, तो इस वीडियो में इतना ही। अगर आपके कोई डाउट है तो आप कमेंट सेक्शन में कमेंट करके पूछे, या फिर आप बिहार फायर सर्विस वाले सेक्शन में जाके आप इसको डाउनलोड कर लीजिएगा। और इसके रिगार्डिंग जो है चौदह तारीख को आपका एडमिट कार्ड जारी किया जाएगा, तो चौदह तारीख को भी मैं आपको एक अपडेट दे दूंगा। तो चैनल पे आप लोग बने रहिए और Educationkey86 को चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, बेल आइकन दबा के, ताकि हर वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंचता रहे हमारे चैनल के माध्यम से।
अगर आप बिहार बी पी एस सी या बिहार एस एस सी की परीक्षाओं की तैयारी कर रहे हैं तो आपसे एक अनुरोध है कि आप हमारे चैनल वाई टी Education को भी सब्सक्राइब कर लें और आप उसके Telegram को ज्वाइन कर लें, जहां पे आपको मॉक टेस्ट क्यूजेस वगैरह आपको करवाए जा रहे हैं। तो उन क्यूजेस को अटेंड करेंगे तो हो सकता है कि बिहार फायरमैन के जो छात्र हैं यहाँ पे, और वो अगर देखना चाहते हैं जी के जी एस के क्वेश्चन, तो ये मिलता जुलता क्वेश्चन आपके एग्जाम में भी बन सकता है, आपकी परीक्षाओं में संबंधित है यहाँ से। तो अब एग्जाम के जो छात्र दिए हैं यहाँ पे, उनके रिजल्ट को लेकर अगर हम चर्चा करें तो इनका परीक्षा का रिजल्ट, जो कि बाकी सभी छात्र का जो एग्जाम हो चुका है, उनका परीक्षा फल आने में अब देरी होगा, क्योंकि इसका एग्जाम होगा फिर इसका रिजल्ट जारी किया जाएगा इन एक सौ चौरानवे लोगों का, और इसके रिजल्ट जारी करने के बाद ही आपका रिजल्ट बनाया जाएगा। तो ये अभी अट्ठाईस अगस्त को आपका एग्जाम है, यानी कि पूरा एक महीना तो गया अगस्त का। सितंबर में हो सकता है कि पंद्रह दिन बीस दिन लगाया जाए इसके रिजल्ट को चेक करने में, क्योंकि बाकी सारे रिजल्ट जो है ना वो तैयार है, और बाकी इन एक सौ चौरानवे लोगों का हो सकता है कि यहाँ चेकिंग करने में टाइम लग जाए। तो पूरा सितंबर मान के चलिएगा कि आपका रिजल्ट नहीं आना। मोस्ट प्रॉब्ली मान के चलिए तो पंद्रह सितंबर के बाद आएगा रिजल्ट, उसके बाद पंद्रह दिन के बाद आपका जो है फिजिकल यानी कि पी ई टी के लिए आपको बुलाया जाएगा। पी ई टी के लिए आपको निर्धारित किया जाएगा कि किस सेंटर पे जाके आपको पी ई टी देना है, ये सारी चीज़ें आपको बताई जाएंगी। ऑफिशियल वेबसाइट पे भी सारा चीज़ डिटेल दिया जाएगा। लेकिन अब इसमें जो है देरी होगी आपके रिजल्ट को लेकर, जो कि बिहार फायरमैन का तेईस सौ अस्सी पद का यहाँ पे वैकेंसी निकाला गया था बिहार फायरमैन कांस्टेबल अग्नि पद के सिपाही को लेकर। फिर भी अगर आपके कोई भी डाउट होते हैं तो आप प्लीज़ कमेंट सेक्शन में कमेंट कीजिए, पूछिए, हम आप तक सहायता करेंगे आप चीज़ों को पहुंचाने की। जय हिंद, मिलेंगे आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए ध्यान रखिएगा।